हेलो दोस्तों वेलकम है आप सभी का मेरी यूटूब चैनल में तो आज में आप सबसे यह ओलियंडर जिसे कनेर करते हैं दोस्तों तो इस समय यह डोलमेंसी से बाहर निकल गया है और अभी इसका यह फ्लावरिंग का समय हो रहा है तो इसमें हम ऐसा कौन सा खाद डालें क्या काम करें हम और कैसे इसकी देख भाल करें कि इसमें हम पूरे गर्मी हम भर भर के इसमें फूल ले सकते हैं तो वही आज में आप सबसे शेयर करूंगे दोस्तों और देख सकते हैं मेरे कनेर में कितनी अच्छी जबर जास्त ब्लूमिंग हो रही है कितनी अच्छी फ्लावर यह दॉर्मेंशी से बाहर आगे है दोस्तों, इसमें इनका फ्लाउरिंग का समय चल रहा है, तो इसमें कौन सा बहुत जूरी जूरी काम करना है भी आज में आप सब सेर करऊंगे, ओलियंडर कनेर जिसे खरते हैं दोस्तों, यह दो किस्म के होते हैं, मतलब एक हाइबरेड हो होते हैं और एक देशी होते हैं तो हाइब्रेड में भी आपको कई कलर के मिल जाएंगे और देशी में भी आपको कई कलर्स के मिल जाएंगे सफेद पिंक और डार्क पिंक होता है लाइट पिंक होता है और इसमें हाइब्रेड में भी आपको फाइट कलर के और रेड कलर के प यह विंटर में डॉर्मेंसी में रहता है लेकिन अगर इसको अच्छी खाद देंगे तो यह विंटर में भी अच्छी फ्लावरिंग करता है और इसमें यह डॉर्मेंसी से बाहर आ गया है तो इसमें हम ज्यादा फूल लेने के लिए इसमें जब हम खाद डालेंगे तभी यह अच्छी फ्रावरिंग करेगा एक heavy feeder plant होता है इसमें हुमें 50-50 दिन पर 20-20 दिन पर अगर इसमें खात बिए कश्च अच्छ फ्रावरिंग नहीं करेगा और जब फ्रावरिंग करता है एक बहुत जबजस्त इसमें फ्रावरिंग करता नहीं होती है अगर आपके पास नहीं है, तो कहीं से मिले इसकी cuttings roadside भी देखेंगे, तो धेरो सारे इसके hybrid desi plants सब लगे हुए होते हैं, तो वहां से भी आप इसकी cuttings को लाकर के अभी भी ग्रो कर सकते हैं, अच्छा समय चल रहा है, इसकी cuttings लगाने के लिए भी, और देख सकते हैं, इसक बहुत अच्छी blooming होती है, और ज्यादा फुल लेने के लिए आप इसे लगा सकते हैं, और ज्यादा देख भाल उतनी इसमें करनी नहीं पड़ती है, कम के यर में ही यह बहुत अच्छी flowering करता है, बस इसमें fertilizer time to time आप डालते रही है, तो आज एक मैं fertilizer भी आप सब सेयर बहुत अच्छी होगी, और flowering भी जब जस्त होगी, तो इसे आप इसमें पानी हमेशा चे करके डालते रहे हैं, क्योंकि अगर पानी की कमी होती है, तो इसकी जो पतिया होती है, तो यह बहुत जल्दी यलो हो करके गिरने लगती है, और वैसे तो इसमें पत जड़ का मौस अच्छी होगी, और अगर पानी का ध्यान देंगे, तो यह जो पतिया यलो हो रही है, तो यह नहीं होगी, और दूसरे नमबर पर आप जब नर्सरी से यह कनेर के प्लांट ला रहे हैं, तो इसे छोटे गमले के बजाए आप बड़े प्लांटर में लगाईए, तो इसकी में लगाया है, जब भी इस पहुदी को लगाए, तो बड़ा गमला दे, 15 इंच का गमला, 10 इंच का गमला, तो इससे बहुत अच्छी आपके प्लांट की ग्रोथ होगी, या तो ग्रोबैक्स हो, वेस्ट ग्रोबैक्स हो, बड़ी साइज के, तो उसमें भी आप लगा सकते हैं, इसको थोड़ी फैलने की जगह हर चाहिए होती है, इसकी रोट्स भी बहुत जल्दी फैलते हैं, तो इसलिए इसे बड़ा प्लांटर ही दीजिए, और वेस्ट चीज में भी लगा सकते हैं, अगर आपके पास सीर्टीन हो, जो ऐल आते हैं, तो उसे आप कट करके लग हैं, तो ऐसे ही इन में ये फ्लावरिंग भी करते रहते हैं, सीट्स भी अपने आप मुझे प्लांट भी फ्लावर प्लांट भी मिल जाते हैं, तो बड़े प्लांटर में आप सीट्स को विखरते रहेंगे, तो आपको फ्री में ही लिए फ्लावरिंग प्लांट तयार मिले तो इनको मैं disturb नहीं करूंगी और कुछ दिन बाद इनको मैं shift करूंगी तो इसे में फ्लावरी करेंगी तो सबसे पहले खाद देने से पहले इसकी मिट्टी की अच्छी गुडाई करेंगी जो भी उपर रूट्स आये हैं तो थोड़ा इसकी हलगे से प्रूनिंग भी हो जरूर करते रहिए ताकि एरेशन बना रहे है और जो अक्सिजन प्लांट को मिलता रहे आपके और मिट्टी भी थोड़ी भूरी बनी रहती है तो गुडाई करने के बाद दोस्तों अच्छे से थोड़ी गुडाई कर लीजिए मैंने थोड़ा इसको बचा-बचा करके और इसके बाद यह है देखिए कंपोस्ट सबसे जोरी होता है फ्लावरिंग करने के लिए मदद करता है ताकि हमारे प्लांटों की ग्रोथ भी अच्छी हो और फ्लावरिंग भी हो और थोड़ी सी यह मैंने सर्सों की खली ली है और निम की खली आप ले सकते हैं ताकि प्ल कमपोस्ट लीया है दोस्तों और इसी में जो मैं उपली का फर्टिलाइजर भी है कि तो व कॉले में यह जाते हमों तो और शुर्मे कंपोस्ट जैए कि आपके पास जो भी इऊफट में वरमी स्पोश्ट मुम्चट जो बढ़र चाल रिख जाली है तो यह मैं इतना सारा कंपोस्ट दे रहे हूं यह आधा कीलो से कीलो के करीब है क्योंकि मेरा प्लांटर थोड़ा बड़ा है प्लांट भी हेल्दी है तो उस के अनुसार आप अपने पौधे को खा दीजिए और 15-15-20 दिन पर अगर यह कंपोस्ट आप डालते रहेंगे तो आपके पौधे की ग्रो से बाहर आने के बाद पौधे को अच्छे से फर्टिलाइज करना जरूरी होता है और एक में इसमें लिक्विट फर्टिलाइजर भी डालूंगी जो प्लांट की ग्रोथ को और इच्छी बढ़ाएगा और यह तो धीरे धीरे यह कंपोस्ट प्लांट को देगा लेकिन लिक लिक्विट फर्टिलाइजर में आप सब से सेर करूंगी दोस्तों वह भी जो इसमें अपने पौधे को देंगे सभी पौधे को दे सकते हैं तो उसे प्लांट की ग्रोथ काफी अच्छी होती होती है फ्लावरिं भी जबजस्त होती है तो दोस्तों मैं यह फर्टिलाइजर कहीं से भिला करके इसको भीगार दीजिए दो चार दिन के लिए फिर उसके बाद इसका लिक्विड फर्टिलाइजर तयार हो जाएगा तो इसको आप अपने पोधे में डालेंगे तो बहुत अच्छी प्लांट की ग्रोथ होगी और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होती ह और यह सीड भी बनाते हैं दोस्तों जो कनेर होते हैं तो इसे आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं लेकिन मेरे में तो बने थे मैंने ध्यान ही ने दी है मेरा उड़ गया तो यह अडेनियम की तरह ही होते हैं उड़ भी जाते हैं अगर आप ध्यान नहीं दोगे दोस्तों तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और बिल आइकन की बटन को जरूर प्रेस्ट कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके तो अब भी इसमें अपने कनेर के पौधे में ज्यादा फूल लेने के यह काम करिए दोस्तों और इनको अच्छी तरह से खा दीजिए फटिलाइस करिए तो चलते हैं बाई हैपी गाड़ने